इस बीच सीधे आपको लोकसभा की कार्रवाई में लिए चलेंगे।
Honorable Speaker, sir, with your kind permission, I rise to lay on the table of the House the papers mentioned against my name at serial number 4 in today's revised list of business. Thank you.
Item number 6, Shri Sukanta Majumdar.
Honorable Speaker, sir, with your kind permission.
और इस बीच बड़ी खबर आ रही है दिल्ली से। राहुल गांधी दोपहर 12:15 बजे लोकसभा में बोलेंगे। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर राहुल गांधी प्रतिपक्ष का पक्ष रखेंगे।
इससे पहले आरोप ये लगाया गया था कि राहुल गांधी जब पिछली बार सदन में बोल रहे थे उनका माइक बीच में बंद कर दिया गया था। इस बीच आज लोकसभा में जब राहुल गांधी बोलेंगे तो देखना ये होगा कि आखिरकार सदन शांतिपूर्ण तरीके से चलता है या एक बार फिर हंगामे की स्थिति वहां पर दिखाई देती है। 12:15 बजे वक्त नियुक्त किया गया है राहुल गांधी के बोलने के लिए।
हिमांशु मिश्रा हमारे साथ, हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं। हिमांशु, राहुल गांधी के बात कर यानी वो अपनी बात रखेंगे, ये तस्वीर साफ हो गई है, इसका मतलब क्या है? क्या विपक्ष इस बात से खुश है कि पूरा मौका दिया जा रहा है, या नीट को लेकर जो उनकी स्ट्रैटेजी थी हंगामे की वो वैसी ही रहेगी?
मुझे लगता है कि सरकार विपक्ष को इस मामले पे मनाने पे तैयार हो गई है कि राष्ट्रपति के अभिभाषण पे सबसे पहले चर्चा हो और जिन मामलों को जो है विपक्ष उठाना चाहता है, अलग से चर्चा की मांग कर रहा है, वो सभी मामले जो है राष्ट्रपति के अभिभाषण में जो है समाहित हैं। और इन मुद्दों को लेकर अगर विपक्ष सवाल उठाएगा तो सरकार की तरफ से जो संबंधित मंत्रालयों के मंत्री हैं वो जवाब देंगे। और इसको लेकर सरकार की तरफ से पहल हुई है और उसके बाद जो है ये तय हो गया कि 12:15 बजे जो है राहुल गांधी लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण के दौरान जो है अपना पक्ष रखेंगे, चाहे वो नीट का मामला हो या जांच एजेंसियों के द्वारा जो है विपक्षी दलों के नेताओं को अरेस्ट करने का मामला हो। और 11:10 पर जो है मल्लिकार्जुन खड़गे राज्यसभा में जो है इस पूरे मामले को उठाएंगे राष्ट्रपति के अभिभाषण के चर्चा के दौरान। तो राष्ट्रपति के अभिभाषण के चर्चा के दौरान आज मुझे लगता है कि किसी भी तरीके से हंगामा करके विपक्ष ये नहीं चाहेगा कि संसद की कार्रवाई को जो है स्थगित कराया जाए और विपक्ष जो है राष्ट्रपति के अभिभाषण पर जो है चर्चा में हिस्सा लेने के लिए तैयार हो गया है और अपने पक्ष को रखने के लिए तैयार है। अब देखना यह है कि राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे किस तरीके से जो है सरकार को, चाहे वो नीट का मामला हो या पेपर लीक के पूरे मामले हो देश भर के अंदर, और उसके साथ साथ जो है जांच एजेंसियों के द्वारा विपक्षी दलों के नेताओं को जो है जेल में डालने का मामला हो या महंगाई के मुद्दे हो, इनको किस तरीके से जो है वो उठाते हैं और सरकार की तरफ से जो है कौन कौन से मंत्री जो है इस पर जवाब देंगे। लेकिन सरकार की तरफ से ये पहले ही तय है कि नीट और पेपर लीक के मामले पर अगर विपक्ष सवाल उठाएगा तो धर्मेंद्र प्रधान लोकसभा और राज्यसभा में जो है सरकार की तरफ से जवाब देंगे।
ठीक है, बने रहिए हमारे साथ।
अर्पिता।
इस बीच बड़ी खबर डिप्टी स्पीकर के चुनाव को लेकर सूत्रों के हवाले से खबर आ रही कि इसको लेकर सरकार और प्रतिपक्ष में कोई बातचीत ही नहीं हुई है।
लेकिन एक खबर यह भी है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने ममता बनर्जी को फोन किया और बातचीत के दौरान ममता ने एसपी के अवधेश प्रसाद का नाम आगे कर दिया। लेकिन अब संशय इस बात पर कि क्या कांग्रेस पार्टी समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार के लिए सहमति जता पाएगी, क्योंकि खबरें यही हैं कि डिप्टी स्पीकर का पद कांग्रेस पार्टी चाहती है। तो ऐसे में एक तरफ की पहले इनकी कोई बात ही नहीं हुई है, दूसरी तरफ खबर आई राजनाथ सिंह और ममता बनर्जी की बातचीत की, जिसमें वो समाजवादी पार्टी के सांसद का नाम आगे बढ़ाते हुए नजर आई। अब ऐसे में देखना है कि आखिरकार विपक्षी दल की आम सहमति डिप्टी स्पीकर को लेकर क्या बनती है।
हिमांशु मिश्रा मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं तमाम जानकारी के साथ। हिमांशु, अवधेश प्रसाद का नाम अचानक से ममता बनर्जी ने प्रपोज कर दिया, इसके पीछे क्या वजह और कारण आपको दिख रहा है?
देखिए, बिल्कुल सबसे बड़ा कारण ये है कि अवधेश प्रसाद जो है अयोध्या से चुनाव जीत कर आए हैं और क्योंकि एक संसद के अंदर अगर आप देखेंगे तो एक प्रणाली है काम करने की, कार्यशैली है, उसमें स्पीकर जो है वो जब भी चेयर से जाते हैं तो उसके बाद जो है चेयर पर जो विराजमान होते हैं वो डिप्टी स्पीकर होते हैं। तो ज़्यादातर समय अगर चेयर पे देखा जाए तो डिप्टी स्पीकर ही रहते हैं और अवधेश प्रसाद अयोध्या से जीत कर आए तो ये संदेश देने की कोशिश है सरकार को कि देखिए अयोध्या से जीते हुए सांसद जो है हम उनको विपक्ष का नेता बनाना डिप्टी स्पीकर बनाना चाहते हैं। इस पर कांग्रेस भी तैयार हो गई है, टीएमसी भी तैयार है, डीएमके भी तैयार है, तमाम विपक्षी दल जो है इस मामले पर तैयार हो गए हैं। आज आम आदमी पार्टी की तरफ से भी जो सहमति दी गई है कि अवधेश प्रसाद जो अयोध्या से चुनाव जीत कर आए हैं उनको डिप्टी स्पीकर बनाया जाए, विपक्ष की तरफ से एक तरीके से ये मांग की गई है सरकार की तरफ से।
लेकिन हिमांशु, उनका एक्सपीरियंस नहीं देखा जाएगा, क्योंकि जाहिर तौर पर जब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की नियुक्ति या फिर उनके नाम को प्रपोज किया जाता है तो ये कहा जाता है कि इतने बार से सांसद रह चुके हैं, ये तो विधायक से सांसद बने।
देखिए, ये सही बात है कि वरिष्ठता का ध्यान जरूर रखा जाता है, लेकिन ऐसा बहुत बार देखने को मिला है कि जब ओम बिरला को स्पीकर बनाया गया था 2019 में तो वो 3 बार विधायक रहे थे और दूसरी बार के सांसद थे। और अवधेश प्रसाद क्योंकि राज्य के अंदर जो है वो विधायक भी रह चुके हैं, मंत्री भी रह चुके हैं, तो उनके पास भी एक अच्छा एक्सपीरियंस है। और डिप्टी स्पीकर जो है क्योंकि नियमों के हिसाब से ही संसद को चलाया जाता है, रूल बुक के हिसाब से संसद को चलाया जाता है और उन रूल बुक्स का अध्ययन मुझे लगता है कि क्योंकि वो विधानसभा में बहुत लंबे समय तक रहे हैं और राज्य सरकार में मंत्री रह चुके हैं, तो उनके पास भी एक अच्छा एक्सपीरियंस होगा और इसीलिए विपक्ष ने जो है उनके नाम को आगे बढ़ाया।
जी
लेकिन सरकार की तरफ से क्या विपक्षी दलों की तरफ से जो नाम बढ़ाया गया उस पर राजी है या नहीं है, ये देखने वाली बात होगी।
ठीक है, ठीक है जी।
तो अवधेश प्रसाद ने आज तक से बात में कहा कि उनको किन दलों का समर्थन मिलेगा ये अखिलेश यादव पर निर्भर करता है।
अयोध्या फैजाबाद से सांसद अवधेश कुमार जी हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले तो आपका नाम जो है वो रिकमेंड हुआ है डिप्टी स्पीकर के लिए, कैसे आप देखते हैं इसको?
सभी आदरणीय दलीय नेताओं का अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं और बधाई देता हूं और उनके सबके प्रति आभार प्रकट करता हूं।
सर, विपक्ष का किन किन लोगों से आपको उम्मीद है समर्थन मिलने की? ममता बनर्जी ने भी आपका नाम जो है वो रिकमेंड किया है, तो कितना लगता है, कितना समर्थन की उम्मीदें हैं किस किस विपक्षी दल से?
ये सब कुछ हमारे आदरणीय नेता, हिंदुस्तान की उम्मीद आदरणीय अखिलेश यादव जी पर सब कुछ निर्भर करता है। बस हो गया,
सर, इसके अलावा देखा जाए अयोध्या से आप जीत करके आए हैं, बीजेपी को आपने जो है वो हराया भी है वहां से। अयोध्या की अगर बात की जाए, आपने पिछले दिनों दौरा भी किया था, क्या कुछ रहा उस?
बहुत कुछ रहा। बात करेंगे, विस्तार से बात करेंगे। बहुत कुछ देखा है, रहा है, विस्तार से बात करूंगा।
हमारे साथ अवधेश कुमार जी थे, इन्होंने कहा है कि जो अखिलेश यादव हैं और विपक्षी दलों का धन्यवाद जिन्होंने मेरा नाम जो है वो रिकमेंड किया है।
आइए।
कैमरा पर्सन नासिर खान के साथ सुशांत मेहरा, दिल्ली, आज तक।